नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम। आज इस सीरीज की लास्ट दिशा नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट दिशा के बारे में बात करने वाले हैं। इस दिशा को लोगों ने या अक्सर सारे पार्टिसिपेंट्स ने या जो भी लोग Vastu को फॉलो करते हैं उसको सिर्फ एक ही दिशा के लिए इंपॉर्टेंट समझा, उसको आकर्षण की दिशा, अट्रैक्शन की या सेक्स की दिशा ही समझा। जबकि इस दिशा के जो गुणधर्म है एक इंसान को अपने ऊपर काबू पाने पर, अपने ईश्वर से मिलने के लिए और भी अपने अध्यात्म से जुड़ने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट दिशा है। हाँ, रोजमर्रा की जिंदगी के अंदर ये जो दिशा है वो आपको Matrimonial happiness ही दे सकती है, पर ये जो दिशा है यही दिशा आपको अध्यात्म से, आत्मज्ञान से जोड़ने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिशा हो जाती है। क्या कभी आपने इस तरीके से सोचा है कि ये जो काम ऊर्जा की दिशा हम सब लोगों को बताई जाती है या काम ऊर्जा जो एनर्जी हम सब लोगों को बताई जाती है, यही वो एनर्जी है जिसने पूरा संसार, पूरा जगत क्रिएट किया है और इस एनर्जी के लुप्त होते ही आपका शरीर कुछ भी नहीं बचता। यही वो एनर्जी है जिसको संभाल के रखने पर ईश्वरत्व की प्राप्ति होती है, परमात्मा की प्राप्ति होती है। और यही एनर्जी बिगड़ जाए तो राक्षस असुरी शक्तियों में परिवर्तन कर देती है, बदल जाती है। ऐसे ही आपके व्यापार के प्रोडक्ट्स जब आकर्षण का कारक बनते हैं तो सामने वाले के अंदर वो भाव पैदा होता है जिससे उसको प्यार होता है, जिससे उसको आह्लादित भाव मिलता है, तो वो आपका प्रोडक्ट खरीदता है। और वो तभी मिल सकती हैं चीजें जब सामने वाले के अंदर के हॉर्मोन्स, सामने वाले के अंदर का आह्लादित भाव, सामने वाले के अंदर के मन को प्रसन्नता फील होती हो। इसी तरीके से हर दिशा के अंदर बहुत सारे रहस्य छुपे होते हैं, लेकिन हमें जो समझ में आते हैं वो बहुत ही छोटे मोटे से गुणधर्म है। सबसे अच्छा गुणधर्म इस दिशा का है स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिज्म, अध्यात्म ज्ञान। क्योंकि जब आप अपने आप को, अपनी काम ऊर्जाओं को सहेजते हो तो दुनिया के टॉप पर पहुंच जाते हो। जितने भी लोगों की तरफ आपका आकर्षण है वही लोग आज टॉप पर हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी इन एनर्जीज को संभाल लिया है। और जीवन दान देने के लिए, किसी को जीवन को बढ़ाने के लिए भी इसी एनर्जीज को इस्तेमाल करना होता है। चाहे वो फल हो, चाहे वो पेड़ पौधे हो, चाहे वो हवा हो, वो पानी हो, जिस भी चीजों का विस्तार हो पाया है पंच तत्वों से, वो सिर्फ काम ऊर्जा के कारण ही हो पाया है। इसलिए मैं इस दिशा को स्पिरिचुअल एंगल से भी देखता हूं। जिसका ये बैलेंस है वो लोग अपने अध्यात्म ज्ञान से अपने उच्चतम की प्राप्ति कर पाते हैं।
ये दिशा है नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट। अगर ये इम्बैलेंस हो जाए तो आपकी Matrimonial happiness, आपके आपसी संबंध, मियां बीवी के, हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप्स बहुत खराब होते चले जाते हैं। अगर ये खराब हो जाए तो बच्चों के अंदर का आकर्षण, बच्चों के हार्मोन इम्बैलेंस भी देखे जा सकते हैं। आपकी जिंदगी को जीने की तरंगें, आपका कुछ नया करने का मन खत्म हो जाता है। अगर नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट सही ना हो, इम्बैलेंस हो जाए तो ये गलत रस्तों की तरफ लेके जाती है। अगर ये इम्बैलेंस हो जाए तो आपकी कामुक एनर्जीज को वेस्ट करवाती है और गलत रास्ते पर जाने पर मजबूर करती है। अगर ये बैलेंस हो जाए तो वो बैलेंस शक्ति आपको एक सिद्ध पुरुष या प्रकृति बना देती है। ये इस दिशा के गुणधर्म है। इस दिशा में बहुत सारे कंफ्यूजन रखते हैं लोग जब Vastu दोष की बात आती है। टॉयलेट यहां पे सबसे बड़ा Vastu दोष है, किचन दूसरे नंबर पर यहां का Vastu दोष है। यहां पर कमरा किसी का भी हो सकता है। कुछ लोग कहते हैं यहां पर बच्चों का कमरा नहीं होना चाहिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर बैलेंस्ड नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट होगा तो बच्चों का कमरा बहुत अच्छा साबित होता है। बच्चे अपनी एनर्जीज को सेफ रखते हैं, बच्चे अपनी एनर्जी से कुछ नया पैदा करते हैं। समझने की बात है, जब कोई साइंटिस्ट ज्ञान से कुछ बड़ा और नया पैदा करता है तब भी इन्हीं एनर्जीज का जरूरत पड़ती है, यूज होता है। क्यों? क्योंकि वो भी उत्पन्न की एनर्जीज हैं जिनसे कोई नई चीज, कोई नया ब्रह्मांड क्रिएट होता है। और ये ही एनर्जीज को आप कमरा न्यूली मैरिड कपल्स का देते हो तो भी बहुत अच्छा है, लेकिन बैलेंस होना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहां पर अपने व्यापारिक स्थान पर सामान रखना, आपके प्रोडक्ट्स का रखना, अपनी सर्विसेज का रखना बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देता है। साथ ही साथ में अगर यहां पर मंदिर हो तो वो आपको बहुत ज्यादा बुरे रिजल्ट दे देता है। या मैं यूं कहूंगा कि मंदिर के लिए वन ऑफ the roast, सबसे बुरी डायरेक्शन जिसको कहा जा सकता है वो है नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट, क्योंकि ये आपको स्पिरिचुअल एंगल से बहुत ज्यादा दूर ले जाएगा। यहां पर मंदिर कभी नहीं हो सकता। कलर्स की बात करी जाए तो यहां पर रेड कलर और येलो कलर स्ट्रिक्टली अवॉइड किया जाना चाहिए। अब मैंने कुछ लोगों को यह भी कहते हुए सुना है कि यहां पर प्लांट्स नहीं होने चाहिए। अगर यहां पर प्लांट्स होंगे तो भी आपका नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट है वो ग्रोथ हो जाएगा और वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स दे देता है। कुछ लोग ये कहते हैं यहां राधा कृष्ण होने से भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स हो जाते हैं। राधा कृष्ण होने से फिर भी चांसेस दिख सकते हैं, या मैं यूं कहूंगा कि किसी भी भगवान की मूर्ति वहां पर होने से इस जोन के गलत गुणधर्म आपको वहां मिल सकते हैं।
पर भगवान की जगह पर जब वहां पर ग्रीन कलर की आप बात कर रहे हो, प्लांट्स की आप बात कर रहे हो, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहां पर प्लांट्स हो सकते हैं, रखे जा सकते हैं, बल्कि रखने चाहिए बैलेंस करके। अगर आपका नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट बैलेंस्ड है तो ब्लू कलर के पॉट में, व्हाइट कलर के पॉट में ग्रीन कलर के प्लांट्स रख सकते हो। लेकिन अगर वो बैलेंस नहीं है तो बैलेंस करने के लिए काम भी आ सकते हैं। अगर आपका नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट कम है तो वहां पर व्हाइट कलर के पॉट में रखिए, अगर वो बैलेंस्ड है तो ब्लू कलर के पॉट में रखिए, और अगर वो बड़ा हुआ है तो ग्रीन कलर के पॉट में ही प्लांट को रखा जा सकता है, जिससे वो बैलेंस भी हो जाएगा। तो हर दिशा को समझना बहुत ज्यादा जरूरी था, इसीलिए मैंने ये सीरीज स्टार्ट करी। अब आपके सुझाव जरूरी हैं कि आप लोग किस बारे में और जानना चाहते हो, मैं वो सीरीज भी स्टार्ट करूंगा। आगे आने वाले वक्त में अगली वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओवरहेड वाटर टैंक्स की, उसके अगली वीडियो में हम बात करेंगे स्टेयर्स की, ओपन ब्रह्मस्थान की और भी बहुत सारी बातों की। बस जुड़े रहिए और अपने डाउट्स लिखते रहिए कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं आपकी सहायता जरूर करता रहूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार।